जय जवर्नाथ पिला माने अधि आमों आउडे एन्वा वीडियो ने असे ची जुड़ा कि मोरो रहीवा इलेक्ट्रोस्टाटिक्स रहा लेक्चर थ्री रहीवा आउ लेक्चर वान आउ लेक्चर टू जदी तमाने देखी न ताहले मो यूट्यूब चैनल पी एन फिसिक्स प्रधिप नंद पुझाइज देखी परिवा मो डेस्क्रिप्शिन दे लिंक देदेवी नहले तमें यूट्यूब कु जाएकि फ्री एन्फिसिक्स प्रधिप नंद मारिवा एवां सेडी तमें ओर लेक्चर वान आउ लेक्चर टू देखी नावा लेक्चर वान आउ चा q2 by R square force between two charges. If you are q1 is a charge and if you are q2 is a charge. The force between them is k q1 q2 by r square and more concretely superposition principle जगि एक नेत कर में भाराकोве रिवा, तो होफोबलगों होगों एक चाहा जोगों वहीजिवा थिक अचेAwาม आफोषे तमाने बुझा मने विदिपपारिन मोने विदियो देखिवा आऊको कॉमेंट्स करИको, मों कुमेंट्स करीवा,टा तरों बुझी पारलोंगी, तो आजिए मोंसु आई फोर्स और कंटीनिव करीवे, शोकु फोर्स कंटीनिव काण करीवे मुद? मुद करीवे Колumns लो इन direction कही भी देखा मुने करा एटा गड़े q1 चार 0 गड़े q2 चार से माना कवित्तरे distance होची r एपने मू r12 गड़े vector नेली तो देखा f12 कान force on 1 due to 2 जोदी f12 नेली मूँ distance vector between them होची r12 vector नेली ठीक अची r12 कान मूँ कही भी but first you see a.2 एई डायरेक्शन रहिवा एई डायरेक्शन रहिवा बेली तार डायरेक्शन मदे देखे आरा चीना नाई तो मू कोही तरी force on our line joining the two रे act करिवा तो एई पड़े होब बेली मूँ केमती जानी भी मूँसे रा लेखे आऊ पड़िवा मते सो notation रह खाली kq1 q2y r² लेखे दल हाऊ मूनी तो मूँँ ऐजू distance को इन वेक्टर फर्म डे r12 वेक्टर नेली जाहरो कि r12 इजु बिस्टन्स कु इन वेक्टर फर्म्रे R12 वेक्टर नेली, जहारा कि R12 मैगनेटिव र कि तो डाइरेक्षन हो जिक्वाले, तो तार डाइरेक्षन मुँ क्यम्ती देखेवा, direction क्यम्ती देखा जे फिला माले, तो direction देखेवा पाईं कि मुँ गोटे unit vector यूज करे, तो क क्यम्ती मु लेखे, ना फूल वेक्टर वेक्टर A divided by magnitude of that vector मु लेखे, तो unit vector ला, vector A divided by its magnitude, आच्छा, तो सब्सक्वाले direction देखेवा, तो मुँ उनिट वेक्टर यूज करे, तो मुँ कौन लेखी पाईं, A.12 is equal to KQ1Q2 by magnitude of R12, that is R square, into R12, क्या, ता माने R12, जो direction र अच्छी मु लेखे, ना फूर्स ता से इडायरेक्शन रेहब, मने कला R12, A direction राची ता फूर्स ता इडायरेक्शन रेहब, तो अब्वे मु कौन करी पाईं, मु कहिली, एनी वेक्टर, A एनी उनिट वेक्टर is equal to A वेक्टर divided by magnitude of A, तहाले, मु एई उनिट वेक्टर जागा लेख मु एडा तोके ही पाईडी भी, तो देखो एवे, तो देखो एवे, तो देट इट इग्वाल टो K Q1 Q2 by R12 magnitude square, R12 magnitude square, तो आको जदे मु लेखी पाईडी भी, R12 क्या प्कू कून लेखी पाईडी भी, R12 full vector divided by magnitude of R12 vector, तो लेखी पाईडी भी, तहाले, क्यत्ते है जवार, क F12 vector will be equal to K Q1 Q2 divided by R12 vector magnitude square into R12 full vector, तो देखी पाईडी भी, K Q1 Q2 by R cube into R12 vector, तो देखी पाईडी भी, तो देखी पाईडी भी, तहाले, मुँ कॉन लेखी भी, K Q1 Q2 by RQ into R12 vector, ओके, बुजिये ला, तहाले, एड़ा हला, मुरो F12 vector, that is Coulomb's law in vector form, जदी vector form देखी भी, तहाले, मुँ एड़ा लेखी भी, similarly, जदी, similarly, जदी मुँ F21 भार करें हुचानी भी, similarly F21 कॉन लेखी भी, similarly, F21 कॉन लेखी भाम, K Q1 Q2 by RQ, by RQ into, into R21 vector, so, R21 vector कुवारे, न, R21 vector, is in this direction, this is R21 vector, got my point, तामाने, F, एपटे हला मुरो, F21, एपटे हला F12, किंदु, R21 magnitude and R12 magnitude, दीटेदा को सम्मान, अंकी नहीं प्लाहाने, R21 magnitude and R12 magnitude सम्मान, किंदु, direction दीटेदा करो अलोगा, so, सेथे भाई, मुलेखी पाली भी, F12 vector, is not equal to, F21 vector, F पर दीटेदा की force, F पर दीटेदा की force में, अल्दो, magnitude, magnitude सम्मान, अल्दो, magnitude दीटा दा करो सम्मान, किंदु, direction अल्गा-ल्गा, so, सेथे भाई, मुलेखी पाली भी, F12 vector, is equal to minus, F21 vector, so, F12 vector, is equal to minus, F21 vector, गोटे मनीट पिला मानी, मुलेखी देखी दीए, okay, so, A, लेखी अमुल, एमीदे कहाई की कली, ना देखा, एजो, R12 गो मुल केमीदी देखेवी, ना R12 गोटे, position vector मुल R1 नेली, सिम्ति, एठ्टु, Q2 गोटे, position vector R2 नेली, तो, एबे, तो, R12 vector जोदी मुल रिप्रेजेंटेशन करिया को चाहिए भी, हाले, मौने रखेट, R12 vector मुल जोदी रिप्रेजेंटेशन करिया को चाहिए भी, हैते, A जिवा, R1 vector, minus R2 vector, R1 vector, minus R2 गोटाई की, ना देखा, एटा आउची, R1 गोटे direction दे, एटा, प्लस, एटा, इटा, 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 रिजल्ट, आड़, माने गोटाई जिवा, ना R1, ओके, सु, ता, माने कोटाई जिवा, ना R1, R1 vector, is equal to R2 vector, plus R12 vector जीजिवा, तो एटा है तो एवे जिवा R12 वेक्टर कॉन और R1-R2 वेक्टर जो पोजीशन वेक्टर फॉर्म रे मुँ लेखिया हुचाहिए भी ताले तम्मे एवे कौन मने रखीवा कि खाली मने रखीवा जे F12 is equal to KQ1Q2 by R12 रस्क्वेर इन्टु R12 यूनिट वेक्टर एटा होजी कुलंस ला वेक्टर फॉर्म किम्बा काकुज दी सिंप्लिफाय मुँ करिभी KQ1Q2 by RQ इन्टु R12 फूल वेक्टर एटा उनिट वेक्टर एटा वड़ फूल वेक्टर एट्टि की मने रखीवा आउ एटा कॉन देखाऊची ना देखाऊची F12 देखाऊची F12 करिभी KQ1Q2 by RQ एई पड़े मुँ F21 देखें निगे F21 एपड़ आपकाल F12 not equal to F21 बट F12 is equal to minus of F21 धीटा दाकर मैग्मिट्यूट समाल आउ धीटा को ऑपोजिट डारेक्शन देखाऊची F12 is equal to minus of F21 तमें लेक्टी पारीबो फुजी यहला पिला माने तो एबे मुएड देखाऊची कुलम्स लाइं वेक्टर फॉर्म्स अरीगाला आच्छा एपड़े आउ कुन देखी बाहां में मुएड़ों लिबेट देखाऊची भाबुची क्लियर रही दिवाद अमारं आच्छा मुँ कॉन लेखेली कुलम्स लाइं कॉन कॉन पाइली एफ इसे क्वाल टू के क्ववान क्युटू बाइ आर स्क्वेल अमारं मैंने तुटू अच्छा एइग क्युटू अमारं पाड़ी बीच्टा कॉन एटासवड इसक्टा कॉन तो के ऊचि मुरा k is equal to 1 by 4 pi epsilon, k रो value येला 1 by 4 pi epsilon, ताल एपसाइलन कोण, ना epsilon हुच्छी, permittivity of the medium, permittivity of the medium, epsilon हैला permittivity of the medium, permittivity of the medium, ताल एपसाइलन कोण, ना epsilon is equal to, एपसाइलन 1 by 4 pi epsilon, सो f is equal to kůण, शभुकर कांए गला, ना 1 by 4 pi epsilon, Q1 Q2 by r-square, हाले epsilon हुच्छी वाएपसाइलन केता येजिवा?, lóg Columb सेड़न वाएपसाइलन कोण, च QR और ḥ एपसाइलन कोण, केता है येजिवा, So that is epsilon, permittivity of the medium. मुझे यहला पिला मैने, ताले epsilon रा unit काना अभा, epsilon रा unit. Unit, epsilon रा unit. So unit आप epsilon काना ही जिवा, रेखा Q1, Q2, unit will be काना, coulomb square, charge, charge, coulomb square, force रा unit काना ही जिवा, newton. Then distance, distance रा unit काना ही जिवा, meter square. एडा ही जिवा, epsilon रा unit. पाबुजी पिला मैने, तो मुझी पारती हो, epsilon रा unit काना ही जिवा, आच्छा, this is permittivity of the medium. तामें कोई बसार आपन दो 1 by 4 पा epsilon 0 लेकूती ले, epsilon 0 हेला काना, 1 by 4 पा epsilon 0 हेला काना, ना epsilon 0 हेला permittivity of the air or free space, देखा, एडाला permittivity of the medium. So, epsilon 0 is the permittivity, permittivity of free space, free space, vacuum or air. इननी टेखा करोई पे आप permittivity नौची कणा, epsilon 0, जदी गोटी दीटा चार्ज, जदी दीटा चार्ज, मुरग air रे अच्छांती, कि free space रे अच्छांती, कि vacuum रे अच्छांती, ताहाले तांक वित्तरे जो permittivity टामों थाव एपसाइला नौट बिली लेकिवी, permittivity of free space, permittivity of vacuum or permittivity of the air, किन्तो जदी गोड़े medium रे फोर्स अच्छी, ताहाले ताको लेकिवी 1 by 4 पा epsilon, ताह थावन कि मि जदी फोर्स अच्छीर मेडियम, ताहा थावन कि वित्तरे नौट बिली लेकिवी, ताहले कि मिली ना 1 by 4 पा epsilon, Q1 Q2 by R square, जदी पोर्स अच्छीर अच्छीर वेक्यूम or free space F naught, So, F0 is the force in air, force in air, so force in air, vacuum or free space. So, F0 is equal to 1 by 4 pi epsilon 0, Q1, Q2 by R2. एपे clearly बुझी पाई लग, जदी medium रे गोट अच्छी force, तहाले 1 by 4 pi epsilon 0, Q1, Q2 by R2. जदी air रे अच्छी 1 by 4 pi epsilon 0, Q1, Q2 by R2. एटी epsilon, एटी epsilon 0. बुझी यहला? एपे, एपे देखा, मूँ एपे डिवाइड करी भी. फोर्स इन एयार, F0 divided by Fm. फोर्स इन एयार, डिवाइड वै फोर्स इन इविन मिडियम. फोर्स इन एयार रे गला, 1 by 4 pi epsilon 0, Q1, Q2 by R2. इने मिडियम करें एजिवा? इने मिडियम एजिवा, 1 by 4 pi epsilon, Q1, Q2 by R2. 40 जिवा किये कि, so Q1, Q2 पटिगाला, Q1, Q2 पटिगाला, R2, R2 पटिगाला, ताहाले, एटा कित्त है जिवा? ना, देईश इक्वाल टू EPSYLON by EPSYLON 0. एट इस EPSYLON divided by EPSYLON 0. ना, ओल्टाइड जिवा कि, ना, 1 by 4 pi epsilon 0, ओल्टाइड जिवा, EPSYLON 0 by EPSYLON. ओल्टाइड जिवा, एटी 1 by 4 pi EPSYLON 0 रहिला, एटाइड इन्टू 4 pi EPSYLON, तो कि, एबे देखा, दा मैं, एटी रहिला, 1 by 4 pi EPSYLON, ना, रहिला, उपरे, एटी रहिला, 1 by 4 pi, ओल्टाइड जिवा, तो 1 by 4 pi EPSYLON रहिला, ठीका चीं, ता एबे मु काण करी भी, 4 pi EPSYLON, एटा कुन ही जिवा, बाई, वाउन ही जिवा, तो उपरे रहिबा EPSYLON, तो रहिबा EPSYLON 0, EPSYLON by EPSYLON 0 रहिला, तो जो EPSYLON by EPSYLON 0 रहिला, आको मु कुए EPSYLON R, ओके, तो वाट इज़ा, EPSYLON R, एप्सYLON R, एप्सYLON R, इस दा रिले टी पर्मिट पर्मिटिविटी सु रिरेटीविटीविटी इस जा फिरें पर्मिटिविटीविटीव 的 एफसाइलन और% डो प्यों यहां मने तो अहते कौन रिरेटीव प्यों। गॉण अहीनि में ? Um, permittivity, permittivity in a given medium, in a given, in a given medium to that of permittivity, permittivity in free space. permittivity in free space, or air, or vacuum. Okay. So, it is the ratio of permittivity in a given medium to that of permittivity in a free space. So, एक्ति की पिला मने बुझीला, तो एबे देखा, epsilon r कौन है पिला मने, epsilon r is equal to epsilon divided by epsilon naught, that is the relative permittivity of the medium. Again, epsilon r is equal to epsilon divided by epsilon naught, that is equal to dielectric constant. K is dielectric constant. So, जो, अगर जो, k पौनितलो, that is Coulomb's constant, or electrostatic constant, this is dielectric constant k. okay, so यदि मुँ एटी ए देखा, epsilon r is equal to epsilon by epsilon naught that is equal to k, यदि मुँ epsilon बार करिया हुचाहिं भी, that is equal to epsilon k, okay, so dialectic constant for ar is 1, so we can write 1 by 4 pi epsilon naught and the value of epsilon naught is equal to 8.85 into 10 to the power minus 12, unit कोन अभा, epsilon naught र, Coulomb square divided by Newton into meter square, okay, so and I have already told you the value of 1 by 4 pi epsilon naught, so that is equal to 9 into 10 to the power 9, what is 1 by 4 pi epsilon naught, Newton, okay, so Newton into meter square divided by Coulomb square, that already I have already told you, okay, so now I have told you three things, one is epsilon, another one is epsilon naught, another one is k, another one is epsilon r, chatta jinsa, epsilon by epsilon naught is called dialectic constant k or relative permittivity, permittivity, so now epsilon is the permittivity of the medium, ताल एकि तिन्टे जिन्टे जान ले कोन, epsilon, epsilon, epsilon एला permittivity of the medium, permittivity of the medium, so the permittivity of the medium, epsilon r एला कोन, epsilon naught एला permittivity of the free space or air, permittivity of free space, is air or vacuum, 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 then epsilon r एला relative permittivity, relative permittivity of the medium, relative permittivity of the definition मुँ कोई ची, epsilon r एला कोन, relative permittivity of the medium, and k एला कोन, dielectric constant, k is dielectric constant, constant, now for air, k is equal to 1, epsilon equal to epsilon naught and we are writing 1 by 4 by epsilon naught, okay, so that is fine, so एडा परे दला पिला मने जाने दला एति की, ता परेक मुँ कोई ची, इदो permittivity of the definition कोन, permittivity of the definition कोन, खली लेखा, permittivity of the definition कोन, but permittivity of the medium रडेफिनेशन कोन, तो permittivity of the medium रडेफिनेशन हैला, तो मुँ कही लेखान, देखा, f is equal to 1 by 4 pi epsilon into q1 q2 by r square, हैला, जदी मर एपसाइलन टा अधिका हब, इपसाइलन इंक्रीजेज, देन फोर्स रडेज, इपसाइलन रडेज, देन फोर्स रडेज, ता मानने, इपार मित्र जडेफिनेशन लेकी भी, property of the medium, property of the medium और property of the material, basically, property of the material, property of the medium, medium और material, जो material है हमरो चाल्ल्स रडबाव चे, सब्सक्राइब कर सक घ्राने अधीसरा करिछ ढां चर्य को बनार ब्राम से घ्राने लाथलिवthe पटी जी है कहा को अपोज करीवा फोर्स को अपोज करीवा जोकि तम्हें बढ़े ही दवा एपसाइलन व्यालू फोर्स टा डिक्रीज करीवा ड्रास्टिका लिग बुजी एला पिला मानि एतिकी तो एबे मुझेटा को इरेज करी दोची तेनेटा चाट्टा जिन्सा जो प आच्छाँ so heading one more comparison of comparison of electrostatic force, electrostatic force to that of gravitational force, to that of gravitation force. Comparison of electrostatic force to that of gravitational force. If you ask the question, then compare the electrostatic force, to that of gravitational force. force, gravitational force between an electron and a proton separated by certain distance in air, separated by certain distance in air. गुजियला फिला आने, तम्मु कान करी भी, compare the electrostatic force to that of gravitational force between an electron and proton separated by certain distance in air, तम्माने electron अब proton भी तरे मुँ compare करी भी, गौना, gravitational force to that of electrostatic force, केम थी compare करी भी, तम्मु जानी ची, आगा electrostatic force, फॉर्मुला करी एफ, electrostatic, F e, is equal to कॉन, ना के, Q1, Q2 by R square, अला, जो एठी कहा काई वितर भारी वो, ना के, Q1, Q1 एला, चार्ज अप्रूटन, Q2 एला, चार्ज अप्रूटन, डिवाइड़ भी, आर स्क्रे, सो चार्ज अप्रूटन, अप्रूटन तम्माने जानी चा पिला मने, चार्ज अप्रूटन, चार्ज अप्रूटन, चार्ज अप्रूटन, चार्ज अप्रूटन, के ते, is equal to, 1.6, चार्ज अप्रूटन, is equal to, 1.6, इंटु 10 तो दिपावर, माइनस 19 कूलं, चार्ज अप्रूटन भी से, के ते, 1.6 into 10 to the power minus 19 Coulomb तो के र गयलु जानी चो 1 by 4 pi epsilon not कारणों देची मोरो AR दे तो AP electrostatic केते ही जिवा 1 by 4 pi epsilon 0 QP 1.6 into 10 to the power minus 19 into 1.6 into 10 to the power minus 19 divided by R square एती के होगा मरी electrostatic force अला तो एपे gravitational force केते ही जिवा पिला मने gravitational force F gravitation F gravitation force पिला मने जानी चो capital G into G M1 M2 M1 M2 by R square एती केते ही जिवा G okay M1 M2 by value केते M1 एला केते? जी एठी जी रवैलू केते हैं जी यौची 6.67 इन्टू 10 टु दी पावर माइनस 11 उनिट कोणे जी वा जी रह एके नुटन इन्टू मीटर स्क्वेर बाई केजी स्क्वेर बाई केजी स्क्वेर आचा एवे मासा प्रोटन जानेचा फिला मने तमों को 1.67 into 10 to the power minus 27 kg, mass of electron तमें जानी चो केते, 9.1 into 10 to the power minus 31 kg, okay, ये वे वे अलुपा के दावा, so that is equal to, केते, G, okay, इंटो MP, mass of proton 1.67 into 10 to the power minus 27 into 9.1 into 10 to the power minus 31, divided by R square, F E by F G, केते ये जिवो फिला मने, F E by F G, electrostatic force by gravitational force, केते जिवो, electrostatic force जिवो, एड़ा वालुपा केते हुची, 9 into 10 to the power 9 into 1.6 into 10 to the power minus 19 into 1.6 into 10 to the power minus 19 by R square, by R square, whole divided by 6.67 into 10 to the power minus 11 into 1.67 into 10 to the power minus 27, okay, so into 9.1 into 10 to the power minus 31, okay, divided by R square, R square, so E R square, R square, cancel ही जिवो पिला मने, ताहा ले, मुँ एपड़े ले कुची, ताहा ले, A P by F G, A P by F G, केते ही जिवो पिला मने, F, electrostatic force by gravitational force, okay, so divide ही जो एडा, okay, so divide को ला पोहरे केते आसीवों मोरा, ना 2.2 into 10 to the power 39 आसीवों पिला मने, 2.2 into 10 to the power minus 10 to the power 39 आसीवों, okay, ताहा बुजी पाहिला, 2.2 into 10 to the power 39 आसीवों, ताहा मानने, मूँ कोई आर कोई बार मानने, मूँ एस्थीगी, 2.2 into 10 to the power 39, ताहा मानने, मूँ एडा, electrostatic force is equal to 2.2 into 10 to the power 39 gravitational force, कहा पाहिए, electron of proton पाहिए, ताहा मानने, ओ फोर्स्टा बड़ इलेक्ट्रो स्टाटिक फोर्स इस फार फार ग्रेटर दन ग्राविटेशनाल पोर्स, तम्मा, अनका मा अध्यारे गटे रॉम कंसेप्ट थीवा, ते ग्राविटेशनाल पोर्स्टा बहुत बड़ पोर्स, ना, ना, बड़ फोर्स किये, इलेक्ट्रो स्टाटिक फोर्स, ता अठरू बड़ फोर्स, निूट्लियर फोर्स, आमें जानी थीवा, बट, इलेक्ट्रो स्टाटिक आव ग्राविटेशनाल पोर्स भित्तरे, सब्बुत बड़ फोर्स, बहुत बड़ पोर्स, 10 तुदिपार 39, इन वह जेतों 10 तो दीवार 39 कोउची शजी गता बहुत बहुत बड़ा क्वांटिटी तो बहुत ब्रेटर दन ग्रेटर दन ग्रेटर दन ग्राविीटेशनल फोर्स तप माने ए डी कंपेरी जल्व माते खळण करिला नहाँ इिक्टर स्ट्ट क्रॉट्थ Ctrl एल्ले क्रोट्वर्डं प्रोटेस्टा बाओ इलेक्टर्ण अम्रॉटः क्रोडिक्रेस। और एलेक्ट अम्रोटेन प्रों प्लॉट्टेस्टेस्टा सब्छोट बौहुट ब्ढ़ा। भुजी है लापिला माने एक पॉस करी लेखी दिया हुँ भाबुची तो मुझा फिल आस्तियों कोई फोस्टा बड़ावे लिए इरेश करते हुचे यह एपे इपे मुझा एक पर्श काहना शिमिलारीटी काहना दी सिमिलारी काहना डिफेरंस हुचे पौना टाहले तुदि प्रोट्रन प्रोट्रन देए थीवा कि यहाद दो इलेक्ट्रन इलेक्ट्रन देए थीवा ताले तम्हें बार्गुलेशन करी कित्ते टाइम्स बड़ा तेड़ा बार्गुलेशन करी कित्ते टाइम्स बड़ा शेदा बार्गुलेशन करी कित्ते टाइम्स बड़ा इलेक्ट्रन प्रोटन वित्तरे ये बोड़ा पंक्लुजन दोला तुझे इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स्टा बहुत बड़ा ग्राविटेस्न फोर्स्टारू यह दीट दका फोर्स्ट्रा सिमिलारीटी कोना सिमिलारीटी सिमिलारीटी यहला तम मुले कुछी इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स्ट कोना ना के क्यू आन क्यू टू बाई आर स्क्वेर ग्राविटेस्न फोर्स्ट यहला कोना ना जी सिमिलारीटे कोना ना दीट तका बोहत लॉंग रेंज फोर्सटा का मों करनती ङूँदी लॉटार का अंटी आर लॉँड घान यहलारीटी कोना는지 पुर्ध यहलार आर लॉंग रेंज फोर्सटारेश्याidence। बोर्त आर लॉंग रेंज फोर्स Men similarity बोथ हार लॉंग रेंज भूर्शेज ता परें दीट जेका inversely proportional to r square बोथ ओबे inverse square लो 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 बोथ the forces obey inverse square लो भुजी परुचा inversely proportional to square the distance between them both obey inverse square law inverse square law corner now inverse square law is inversely proportional to r square both the forces inversely proportional to r square okay both forces do not require any medium both forces do not require require any medium दी रदा का फोर्सों मीडियं धुर्कार नहीं किन्तुव इलेक्ट्रोस्ट्राटिक फोर्स मीडियं रे व्यालव चेंज हुए किन्तुव ग्राविटेशनाल रे मेडियं रे व्याल्यू चेंज हुए नहीं दीटा का बीना मीडियं रेंदा का बीना मीडियं अम्रे कमोगरी पारांधी किन्दु जद्धी मेडियम अच्छी ताली इलेक्ट्रस्टाटिक फोर्स रा गयालू चेंज हवा मुझाईली पर्मिटिवेटी उपरे डिपेंड खरीवा जदी पर्मिटिवेटी बढ़ीला ताली फोर्स कमीवा कि आप गयाओ आपोर्स G, सो यह बेसिकली ए थी गेला मेजर सिमिलारीता थियम नum कूंळ। डिफॿरेंश कौन। ओर डिफॿरेंस पिलाबाने तमयाज भॉपूचौ। ग्राभितेशन नल फोर्स फाली अट्राक्ट करी। किन्तु इlectrostatic force attractive अत्राक्षं करीमा और repulsion भी करीमा opposite charges attract and same charges repel तो मुखका ने कुछी टैसी अंव ने आत्राक्टिव अंखली करीमा अर्लक्टिव इप जे gratis वेल आॉवन अखली वेल जानक्टिव उनल्क्तरीम एट्राक्टिव as well as repulsive, okay, it is not affected by medium, it is not affected by medium, okay, नम्बर वन तूर हैला करना, it is affected by medium, जहाँ भी medium थाओ, वर ग्राविडेशनल पोर्स को किछी फराग पड़ी वनी, किन्तो इलेक्ट्रोस्टाटिक फोर्स को फराग पड़ी वन, आफेक्ट्र बाई मीडियाम, it is affected by medium, देन नम्बर थ्री, number 3 अला, electrostatic force magnitude will be much more, okay, so electrostatic force magnitude, magnitude is less, magnitude is very high in comparison to gravitational force, magnitude is very high, very high in comparison to, in comparison to gravitational force, in comparison to gravitational force, gravitational force, so एई तिम्टा तो मेजर डिफरेंस लेकिली, पर मेजर रहला, gravitation का गण, attractive, इलेक्ट्रोस्टाटिक का repulsive, आओ, gravitation का not affected by medium, it is affected by medium, magnitude is less, magnitude is very high in comparison to gravitational force, तो एत्ती की हेगला मोरो, almost force अरी गळा, तो आओ गोट्टे question करी की, आओ आज रो वीडियो को सेज करीवा, गोट्टे मेंट करते हेई गोला ने वीडियो मोटी ये देखी दिये, length, आओ गोट्टे question करी के आओ वीडियो को सेज करीवा, okay, so one hour है नी, तो सितिपाई की, तो गोट्टे question करीवा, simple question करीवा, हाओ एच चार्च, हाओ एच चार्च, capital Q is divided, divided and separated at certain distance, divided and separated at certain distance, certain distance, certain distance, distance, so that, so that force between them, force between them is maximum, force between them is maximum, force between them is maximum, okay, so, हाओ एच चार्च Q is divided, पाउस करीगी साल्व करा, तापर मूस आल्वकरी भी, फिला हाओ एच चार्च करीगी साल्वकर, हाओ एच चार्च Q is divided and separated at certain distance, so that, force between them is maximum, okay, so, साल्वकर साला पारे पाउस करीगी, तो मैं चेक करीवा solution, तो लेट ता, let it is let one charge will be x let one charge q capital q will be divided let one charge is x let one charge is x okay so what will be other charge other charge will be q minus x other charge will be q minus x total charge q जदी गुट्टे x है ला आवोड़े केते ही जिवा q minus x total 10 कुलम अच्छी गुट्टे जदी 4 कुलम है ला आवोड़े 6 कुलम भुजियो जी पिलावानिया ताहा ले एबे देखो जो x and q minus x ताहा ले एड़े बोड़े चार्ज एड़े बोड़े चार्ज आँका वितर फोर्स आवा फोर्स केते ही जिवा युजियो जो हुजियो जोना q minus x ठीका ची ताहा वितरो ही डिस्टान्स हिला किते आर र स्क्वेर तस्कुर्ष माक्सिमा जो force will be maximum, केत्त बढ़े, force ता केत्त बढ़े maximum अब, ना force ता maximum अब, minimum अबा पाई, दू इटा condition अच्छी, तो fast गोट्टे प्रथम condition मुशब बढ़े apply करे, सिये maximum हाऊ, की minimum हाऊ, कोण condition, ना fast derivative करी भी, जोदि fast derivative ता मुर 0 हेलला, ताहाले सिरा maximum हाऊ, की minimum हाऊ, केत्त बढ़े maximum हाऊ, केत्त बढ़े minimum हाऊ, से डाइबे मुर जानी बढ़त करने, मुझ आणूची, जे maximum हाऊ पाई, फर f max, फर force to be maximum, for force to be maximum, maximum df by dx must be equal to 0, df by dx must be equal to 0, बुजिये यहला, so df first derivative, सि maximum देथाऊ, minimum देथाऊ, force to be derivative करेए, equate करदेवी 0 को, मत्ये physics रहतीख दगार, किनो mathematics मुझ आणी भी केत्त बढ़े maximum हाऊ, को condition हाऊ, को condition हाऊ, को condition है minimum हाऊ, सि maximum देथाऊ, minimum देथाऊ, मुर df by dx को 0 करदेवी, ता यह बे, df by dx केत्त हाऊ, k by r square अला constant, एड़ा, qx q, qx रा derivative अला q, एड़ा, x square, x square रा derivative अला 2x, okay, ता maximum हाऊ, df by dx 0, so that implies 0 is equal to, k by r square, whole into q minus 2x, okay, so that implies 0, एड़ा, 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 मुल्टिप्ला हाऊ, 0 h बासाऊ, q minus 2x, so that implies 2x is equal to q, so that implies x is equal to q by 2, मु कौन नहीची, गोट्टिए चार्ज नहीची x, ता हाले, x रा value हेला केत्त है, q by 2, ज़ि 1 आगोटे चार्ज केते नहीची, q minus x, ता केते हीची, q minus q by 2, that is q by 2, so force to be maximum, force to be maximum, force to be maximum, to be maximum, एड़ा मने रखिवा, force to be maximum, बोट forces, बोट charges, must be, बोट charges, must be, q by 2 and q by 2, okay, so कारणो, ज़ि मु एक्स, ज़ि q by 2 हेला, आगोटे चार्ज होची, q minus x, q minus x, भी q by 2, ता मने बोट हेला q by 2, q by 2, ज़ि तमगो question पड़िवा, 10 कुलम चार्ज अची, 10 कुलम चार्ज, when force will be maximum, ना when, बोट will be 5 कुलम और 5 कुलम, 20 कुलम चार्ज अची, when force will be maximum, when बोट will be 10 कुलम और 10 कुलम, ज़ि ज़ि गोटे q, q by 2, q by 2 रे डिवाइड आवा, ताहले force तांक भी तड़े maximum हबा, तो आजी एत्ते की, force, बिल्या माने सरी वाला force, ठीका छी, problem करीवा, NCIT problem, तापर जेही नीट रप्राब्लेम मुझे, आप्टर सरी ले करीवी, स्टाटिंग उड़ू, ठीका छी, तो NCIT problem करीवा, ज़ि कीची doubt सची, ताले comments करीवा, जो भी पॉर्चने doubt सची, तामे comments करीवा, ठैंक यू,